Indiabulls housing finance limited के ऊपर बात कर रहे हुए टोटली 17 डेज हो रहे हैं। 17 डेज इसीलिए हो रहे हैं क्योंकि हमारी एंट्री 205 पे हुई, हमारी एंट्री 220 पे हुई, हमारी एंट्री 215 पे भी हुई। Short term target of 240, professional short term target of 255, final target of 270। और मैं 270 के आगे आपको टारगेट दे रहा भी नहीं था क्योंकि उससे ज़्यादा स्टॉक रैली देगा नहीं। फॉर एन एग्जाम्पल, कोई भी स्टॉक के अंदर एक हंड्रेड परसेंट है, हंड्रेड परसेंट का स्टॉक है, अगर उसके अंदर मोर देन 35% रैली आ रहा है तो 135% का स्टॉक हो जाएगा। तो उसे करेक्शन लेके उसके रियल वैल्यू को स्टॉक में आना ही है, स्टॉक को लेकर आना ही है और स्टॉक उसमें ही बनना है। अगर उससे ज्यादा भी दे रहा है तो उसके अंदर सेलिंग बनेगा, उससे कम हो रहा है तो उसके अंदर बाइंग बनेगा, तो उसके हिसाब से काम करना है। तो इंडिया बुल्स के अंदर सभी टारगेट अचीव हो गए, तो अभी बिलो लेवल्स पे मिल रहा है जिधर हमें ओवर बाइंग दिख रही है। इस ओवर बाइंग कैसे दिख रही है? क्योंकि वो डायरेक्ट फॉल हुआ है। अब ये माइनस एम ए सी डी में आए ना आए, पर यहाँ से तो ट्रेंड चेंज होने वाला है, तो मैं उसके हिसाब से फ्रेश बाइंग दे रहा हूँ। अगर आप ऑलरेडी ऊपर कई लेवल पे खरीदे हो, लाइक 270 पे भी खरीदे हो, 250, 240 पे भी खरीदे हो, डरने वाली बात नहीं है। एवरेज करिए, डबल प्रॉफिट होगा, पर टाइम फ्रेम चेंज हो जाएगा दोस्तों। Hello everyone, मैं हूं मोहम्मद सोहेल, आपके सामने स्टॉक पे बात कर रहा हूं Indiabulls housing finance limited. अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। Indiabulls housing finance limited का ये वन डे का कैंडल चार्ट है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। आगे चल के वीडियो में 15 मिनट्स का इंट्राडे कैंडल चार्ट एनालिसिस करके उसके बाइंग और सेलिंग का टारगेट्स वीडियो के आखिरी में मैं खुद प्रोवाइड करूंगा आपके लिए। अब देखिए एनालिसिस करते हैं। एक्सपो आज मैं एनालिसिस के लिए इंडिकेट एक इंडिकेटर दो ऑसिलेटर इस्तेमाल कर रहा हूँ। एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज, ये एक मूविंग एवरेज है जो ट्रेंड बताता है, सेल, सेल का ट्रेंड बताता है, बताता है बाई का ट्रेंड बताता है। आरएसआई एक oscillator, like exponential moving average कैसा है, ये भी ऑसिलेटर है, पर ये ट्रेंड बताता है, ये स्टॉक, स्टॉक का स्ट्रेंथ बताता है, वीकनेस बताता है सेल पे। ये नीचे बाई का स्ट्रेंथ बताता है, वीकनेस बताता है, ये आरएसआई है। अभी हमारा एमएसीडी एक इंडिकेटर है जो इंडिकेट करता है कि भाई कहाँ पे बाई करे तो ऊपर जाएगा, कहाँ पे सेल करेंगे तो प्रॉफिट बुक होने के बाद स्टॉक नीचे जाएगा। तो सभी का जो प्ले रोल है अलग अलग है, तो सभी को हम लोग इंडे मिलाकर काम करेंगे, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए exponential moving average head level है और ऊपर से स्टॉक कंसोलिडेशन है। प्रीवियस टाइम स्टॉक ब्रेकआउट दिया, रेस्टिंग पीरियड नहीं दिया, उसके बाद यहाँ पे रेस्ट पीरियड दिया है, यहाँ पे रेस्ट पीरियड दिया है, रेस्टिंग पीरियड ही है और ये रेस्टिंग पीरियड के ऊपर से ही ऊपर जा रहा है। अगर ये लगभग नीचे भी आने लगे दोस्तों, इस रेस्टिंग पीरियड के बाद ही स्टॉक के अंदर फिर से ट्रेंड चेंज होगा, वरना तब तक स्टॉक में ट्रेंड चेंज नहीं होगा। अभी स्टॉक के अंदर 60 आरएसआई, ठीक है, और नीचे देखो 40 RSI। Totally mid of bottom fishing, mid of bottom fishing, mid of bottom fishing, consolidation चल रहा है। कंसोलिडेशन ओवर बाइंग का अभी तक मैं आपको क्या ओरली बताया था स्टार्टिंग में थंबनेल पे क्या बताया, ओवर बाइंग चल रहा है जो कंसोलिडेशन में देखने को मिल रहा है। ऊपर से लूज कैंडल फॉर्मेशन है, पर ये फेक है। क्यों फेक है पता है? मंडे लाइव मार्केट में प्रेशर फर्स्ट हाफ सेलिंग है, उस सेलिंग में स्टॉक 220 से लेके 215 तक कहीं पर भी देखने को मिला दोस्तों, एंट्री ले लो। Target of 240 and target of 260, मैं दो ही टारगेट दे रहा हूँ, फाइनल टारगेट नहीं दे रहा। अगर ये दो टारगेट अचीव हो गए तो समझ जाइए स्टॉक के अंदर 290 तक ट्रेंड बनेगा।
ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए for intraday live tips and stock market updates के लिए। आपको telegram channel का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। And thank you for your love and support and keep encouraging me दोस्तों। अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन पाने के लिए नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक कर दीजिए।
Indiabulls housing finance limited का ये 15 मिनट्स का इंट्राडे कैंडल चार्ट है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। 15 मिनट्स के हिसाब से फ्राइडे लाइव मार्केट में मार्केट के साथ स्टॉक नीचे गिरा, टोटली कंसोलिडेशन है, पर ये कंसोलिडेशन में भी मंडे लाइव मार्केट सेलिंग है, उस वजह से Indiabulls housing finance में फर्स्ट हाफ सेलिंग ही होगा। तो थोड़ा बहुत सेलिंग का वेट करिए, पर प्रॉपरली तो स्टॉक टोटली ऑन बाइंग है और मार्केट सेकेंड हाफ भी बाइंग ही जाने वाला है दोस्तों। 24 दिसंबर 2021 Indiabulls का क्लोजिंग है 219.75 पैसा। ये मैं टारगेट निकाल रहा हूँ फॉर 27 दिसंबर 2021 मंडे के लिए। मंडे लाइव मार्केट में आपको मेरे लेवल्स पे बाइंग अपॉर्चुनिटी या सेलिंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले, आप मेरे target and stop loss live market में लेकर चल सकते हैं दोस्तों।